हेलो दोस्तों, welcome to my channel. तो आज मैं आप लोगों के लिए फिर से लेके आई हूँ बहुत ही सुंदर सुंदर तीन कपड़े। एक जो है dupatta है और दो Kurti हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि सारे <laughs> वीडियो की तरह ये वीडियो भी आप लोगों को पसंद आएगा। तो मैं बारी बारी से आप लोगों को ये खोल के दिखा देती हूँ एंड मटेरियल क्या है वो भी मैं आपको बता देती हूँ। तो सबसे फर्स्ट आप देख रहे हो जैसे ये हल्का सा गोल्डिश कलर का है ये, से इसको मिक्स तसर बोलते हैं, प्योर वाले नहीं है, मिक्स तसर है, Kurti बना है, बट इसका मटेरियल बहुत अच्छा होता है। आप वर्क तो देख ही रहे हो कितना अच्छा से इस पर खिल के आया। दूसरा ये तसर बोलते हैं इसको, तसर है बट पतले वाले तसर है ये, ठीक नहीं है, थोड़ा सा पतले वाले हैं। और ये दोनों सेम ही है, सिर्फ जो है कलर अलग-अलग है। ये वाइट है और वो गोल्डन गोल्डन कलर है, दोनों सेम ही है, आप देख लो, मटेरियल सेम है। तो मैं आपको जो है इस, इसका लेंथ भी मैं बता दूंगी, खोलती हूँ दिखाती हूँ तो लेंथ भी बता दूंगी मैं। देखिए ये Kurti का फ्रंट साइड आपको जो है दिख रहा है, देख लीजिए ये Kurti का फ्रंट साइड है। देखिए इस तरह से ये जो हो गया, ये पूरा इसका जो है अर्ज जो है चौवालीस का है कपड़े का। आ, ये दो मीटर में ये बना हुआ है। देखिए ये दो मीटर में बनके तैयार हुआ है, मल्टी कलर में Kurti. कलर आप देख ही रहे हो इसमें blue, red, orange, green, light green है। दोनों ग्रीन का यूज़ किया गया है, लाइट ग्रीन भी एंड डार्क ग्रीन भी, दोनों कलर का इसमें यूज़ किया गया है। आउटलाइन पूरा ब्लैक से किया गया है और बहुत ही सुंदर लग रहा है देखने में। देखिए कितने बारीक काम है और फिनिशिंग देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। थोड़ा भी ये फैला वाला नहीं है। मटेरियल जो अच्छा रहता है ना तो वर्क भी करने में मज़ा आता है, अच्छा से बन के आता है निखर के। तो वर्क करने से पहले मटेरियल का भी ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। देखिए साइड में बूटी भी कितना सुंदर लग रहा है देखने में। तो मटेरियल अच्छा होगा तो वर्क भी अच्छा से निखर के आएगा। मैं बार-बार सारे वीडियो में लगभग बोलती हूँ ये बात कि आपका मटेरियल अच्छा रहेगा तो वर्क भी अच्छा आएगा। देखिए और ये बाजू है, बाजू में बाजू भी आपको मैं दिखा देती हूँ। बट हाँ, ये वर्क आपको कैसा लगा वो मुझे ज़रूर बताइएगा। देखिए दूर से देखने पे कुछ इस तरह से आपको दिखेगा। नीचे और ऊपर सेम सेम जो है, जो माछ बोलते हैं, माछ का डिज़ाइन दिया गया है ऊपर नीचे। और हाँ, आगे से मैच करके ही बैक साइड आप देख रहे हो, ये बैक साइड है। बैक साइड पे जो आगे फ्रंट साइड का जो डिज़ाइन है उसी, उसी से मैच करता हुआ बैक साइड पे भी डाला गया है। बूटी भी आप देख रहे हो फ्रंट साइड पे जो डाले गए हैं उससे बैक साइड थोड़ा अलग बनाया गया है अच्छा दिखने के लिए। देखिए जैसे बूटी है फ्रंट साइड में वैसे बैक साइड में भी बूटी डाला गया है। देखिए और ये बाजू, बाजू पे भी फ्रंट साइड से ही फ़िश का जो डिज़ाइन है उसी से मैच करता हुआ बाजू पे भी डाला गया है हाफ करके। देखिए दोनों साइड। और मैं बाजू भी Kurti में इस तरह डालती हूँ कि आप इसको ये जो है ना क्वार्टर बाजू इसमें आराम से निकल के आ जाएंगे। देखिए दोनों तरफ डाली हूँ, एक साइड डालती तो वो कट करने में थोड़ा मुश्किल होता है। तो आप जब भी बनाएं कोशिश करें कि स्पेस अच्छा रहने दे ताकि आपके लंबा बाजू चाहिए छोटा बाजू चाहिए आ जाएगा। देखिए मैं एक बार फिर से दिखा दे रही हूँ आपको ये, ठीक है। चलिए ये हो गया फर्स्ट Kurti. ले इसका जो है अरज चौवालीस है एंड दो मीटर में ये बना हुआ है फर्स्ट वाले। अब मैं आपको सेकंड वाला भी दिखा देती हूँ कि ये कैसा दिखता है। ये जो है मटेरियल, मटेरियल भी मैं बोल दी थी कि मटेरियल ये मिक्स तसर है, प्योर तसर नहीं है, मिक्स तसर, बट ये Kurti के लिए बेस्ट है। देखिए इसका भी सेम है, चौवालीस का रज है, दो मीटर में ये भी बना हुआ है। देखिए इसका कलर कॉम्बिनेशन देखिए दोनों Kurti का कितना खूबसूरत लग रहा है। जब भी आप वर्क करें ना तो वर्क में कलर कॉम्बिनेशन का हमेशा ध्यान रखें कि किस कपड़े पे किस तरह का कलर निखर के आने वाला है। देखिए अब बारीकी देखिए कितना खूबसूरत रहता है। दूसरी बात, आप आउटलाइन कर रहे हो, मैं क्या करती हूँ आउटलाइन बनाती हूँ थोड़ा मोटा करके, ठीक है, आउटलाइन थोड़ा मोटा करके। अब आप स्केचिंग के स्केचिंग में मोटा नीब यूज़ कीजिए और कचनी में आप थोड़ा सा बारीक नीब यूज़ कीजिए। जैसे कि आप देख रहे हो इस वर्क में आप दिख भी रहा है कि कचनी और स्केचिंग में दो तरह के जो है नीब यूज हुआ है। देखिए दो तरह के करने ही चाहिए, एक ही से कर देंगे तो स्केचिंग और कचनी मिक्स लगेगा, तो स्केचिंग के लिए अलग और कचनी के लिए आप अलग। अब इससे आप ये मत बोलना कि दो तरह का नीब आता है, दो तरह का नीब नहीं आता है, नीब एक ही तरह के आते हैं। बार बार आप लोग पूछते भी रहते हो तो दो तरह के नहीं आते, एक ही तरह के आते हैं। बस न्यू वाले से आप कचनी करना। बैक साइड में फ्रंट साइड से ही मैच करता हुआ मोड़ डाला गया है। ये बैक साइड आप जो देख रहे हो ये बैक साइड है। सबसे खूबसूरत बात है इस पर जो बन के आया है ना वर्क, बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है, बारीकी है, बहुत खूबसूरत लग रहा है देखने में। देखिए थोड़ा सा भी स्प्रेड नहीं हुआ है। कोई कोई मटेरियल पर क्या होता है स्प्रेड होते रहता है तो मज़ा नहीं आता है बनाने में, इस पर कुछ नहीं हुआ है ऐसा, बहुत ही इजीली वर्क हुआ है। ये नीव जो है बहुत इजी इजी चला है तो मज़ा भी आया बनाने में। अब देखिए मोड़, जैसे आप पिछले वाले Kurti में देखे होंगे फ़िश का डिज़ाइन डाला गया था फ्रंट साइड में, तो बैक साइड में भी फ़िश एंड बाजू पे भी फ़िश। इसमें फ्रंट साइड में मोड़ है तो बाजू पे भी मोड़ और बैक साइड में भी मोड़। बस अंतर सिर्फ इतना है कि पिछले वाले में बूटी था, इसमें बूटी नहीं है बस।
देखिए, दोनों में देखिए इसमें बूटी है और इसमें बूटी नहीं है, बट वर्क इतना अच्छा खासा है कि अच्छा लग रहा है देखने में। अब ज़्यादा भरा भरा भी नहीं अच्छा लग रहा है। देखिए, मैंने दोनों कुर्तियाँ आपको दिखा दी। अब मैं आपको dupatta का वर्क भी मैं आपको दिखा देती हूँ। dupatta ऑरेंज ये येलो है डार्क शेड में, तो इस पर ओनली मरून दो कलर का जो इसमें यूज़ किए हैं किए हैं। एक है मरून, मरून से पूरा आउटलाइन मरून से हुआ है, आप देख भी सकते हो। सेम सेम ही लग रहा है बट अलग लग रहा है थोड़े से। तो इसमें पूरा जितना भी स्केचिंग आप देख रहे हो सारे मरून से हुआ है टोटली। देखिए मैं नज़दीक से आपको दिखा देती हूँ। देखिए टोटली स्केचिंग मरून का है। अब इसको शादी के पर्पस से बनाया गया है तो ये इसमें ब्लैक का यूज़ नहीं किया गया है, आप देख ही रहे हो पूरा मरून से आउटलाइन किया गया है। देखिए, और कौन सी Kurti आपको ज़्यादा बेहतर लगे वो भी मुझे ज़रूर बताइएगा। इसका मटेरियल आप देखिए तसर है बट थोड़ा सा पतला है, बट अच्छ वर्क बहुत अच्छा आया है निकल के। देख इसमें मरून से स्केचिंग और रेड से पूरा वर्क किया गया, पूरा टोटली वर्क जो है रेड का है। और इसका जो बना हुआ जितना में है उसका है लगभग लगभग एक मीटर में बना हुआ है ये। दोनों साइड एक एक मीटर में वर्क है, सेम सेम इस साइड भी और उस साइड भी, दोनों साइड सेम वर्क है एक एक मीटर में। देखिए सेम वर्क। तो आप इसका dupatta का आंचल बोल लो, आंचल है एक एक मीटर दोनों साइड से। बीच का पार्ट थोड़ा सा बचा है, उसमें मैंने बूटी जो है छोटे छोटे बूटी आप देख रहे हो वो डाले हैं मैंने। और दूसरी बात यह है कि ये फुल्ली जो है nib work है, आप रंगनी ब्रश का यूज आप बहुत कम ही देखते होंगे। मैं जितना भी वर्क करती हूँ ज़्यादातर नीब का ही वर्क होता है, ब्रश का बहुत कम वर्क रहता है। जितना भी करती हूँ बारीक वर्क होते हैं सारे के सारे टोटली nib work होते हैं। सिर्फ रंगनी में हम लोग थोड़ा बहुत वो जो है ब्रश का यूज़ करते हैं। हालांकि दोनों यूज़ होते हैं, ब्रश भी यूज़ होते हैं और नीब भी यूज़ होते हैं, मगर मैं जो है ना ब्रश का यूज़ कम करके नीब का वर्क ज़्यादा करती हूँ। आप जैसे dupatta में देख भी रहे हो एकदम बारीक वर्क है। देखिए और साथ में मैं ये भी बता दूँ कि अगर आप मुझसे बनवाना चाहते हो और आपको जो भी पसंद आ रहा है तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो या मुझे व्हाट्सएप कर सकते हो। व्हाट्सएप जो है नंबर अवेलेबल है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। आप लोग बार बार पूछते हो कि कांटेक्ट कैसे करें कैसे करें तो कांटेक्ट नंबर वहाँ अवेलेबल है, आप वहाँ से मुझे कांटेक्ट कर सकते हो। देखिए, और जो भी पेंटिंग से रिलेटेड कोई क्वेश्चन भी है, आप वहाँ से मुझे पूछ सकते हो। मैं पूरी कोशिश करूँगी कि <laughs> मैं जवाब दूँ। देखिए तो ये रहे आज के वीडियो का। <laughs> वीडियो में ये तीन चीज़ें जो बहुत ही मुझे पसंद आई तो मैं आप, आपके, आप लोगों के साथ शेयर कर रहे, कर ली। तो उम्मीद करती हूँ कि ये पसंद आए होंगे। पसंद आया हो तो मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिए शेयर कर दीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और ये मेरे साथ पूरे वीडियो में बने रहने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।